हाई गाईस, वेलकम बैक, आज मैं नया एक टॉपिक लेके आया हूँ, ठीक है, यह देखिए मेरे पास आया हूए है, यह इन्माटा रेसी का बोड है, और यह इसका क्या क्या सिस्टेम है, और यह कैसा चलता है, और इसका कनेक्शन कैसा है, मैं आपका फुल पोसेस आप और यह कैसा कैसे कैसे रिपेर होता है, मैं आप लोगों को पुरा जानकरी देंगे इस वीडियो में, वीडियो देखते रहेगा, दोस्तों, और मेरा चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा, नेक्स्ट वीडियो भी लिए, ओके, दोस्तों देखिए, यह जो है, यह इंडोर यूनिट का बोर्ड है, ठीक है, और यह जो मोटर है, यह स्विंग मोटर है, और यहां पर लगा हुआ है, देखिए, डिस्प्ले सेंसर और LED इंडिकेटर है, ठीक है, और यह जो मोटर है, यह मोटर AC में चलता है, इस बोर्ड में कनेक्शन होता है, इसंगल में चलता है यह मोंटर अचो ब्लोवर मोटर है स्ब्लोवर फैन मोर्टा बोलता है तो दोस्तो यह तो हो गया इंडोर यूनिट का फीसी भी चुह इंदर हैTh天 यह जो ला जो पीच्शीप है यह यह लूब यूनिट का का PCB है आउट्डोर यूनिट का PCB में यह ऐसा वाला सर्किट रहता है और इसमें जो यह वाला जो मोटर है यह DC मोटर है यह DC कॉंडेंसर मोटर है ठीक है इसमें यह आउट्डोर में फिटिंग होता है ठीक है यह आउट्डोर के पास है और इसका जो आउट्डोर का दिखाएंगे ओके दोश्तों पेले तो आप लोग देख सकते हैं, मैं आप लोगो को डिखा दू, एक बार connection आप लोगो को डिखा दू जो इदर जो n लिखा हुआ है, n1 लिखा हुआ है, यह तो n का मतलब neutral लगा हुआ है और इसमें 1 जो है यह phase और यह जो 2 का connection है यह 2 तुबला जो connection हे इधर Raid connection औता है इस motherboard से connection आता है जो on signal आता है जैसे कि ये दूनों मेन गलब धयर जाता है इड़ पीचिती में जाता है ये connection और connection जाने के बाद यह smps चालू होता है इस smps से बनता है voltage जो यहां पर output होता है और इस board में यह जो processor है यह processor पुरा board को पुरा PCB को control करता है ठीक है और यहां पर जो set on होता है तब यह red wire से इधर आता है on signal यहां पर आता है दो number का connection फिर यह वाला यहां पर दो number का यहां पर connection जाता है यह red wire इधर पर आ गया इस motherboard पर एक processor है यह जब on होगा यह mother board यह mother board जब on होगा processor on करेगा तब यह motherboard system को on करेगा ठीक है पर जो in और one लिखा हुआ है यह in इधर से यह फर दिखाओ यह in यह आप से neutral आ गया यहां पर इधर दिखाओ neutral आ गया और इधर वान जो लिखा हुआ है यह वान के साथ one connection होगा ठीक है यह phase के साथ phase connection होगा और neutral के साथ neutral connection होगा और यह हो गया आपका on signal ओके ठीक है और इधर का जो line connection है आप दोगों को दिखा दूँ एक बड़ यह जो connection है यह compressor का connection है ठीक है जो inverter AC में लगता है DC compressor ओके यह three phase का लाइल है DC output voltage होता है अभी कैसा बनता है voltage कैसा output होता है मैं आपको दिखाऊंगे इस unit के बारे में इसको open करके दिखाएंगे कि क्या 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 है component क्या क्या है इसे काम क्या है ठीक है मैं दिखाऊंगी ओके दोस्तों यह PCB का नीचे का side है यहां पर screw है तो मैं खोलेंगे पहले खोल के आप लगों को दिखाएंगे जिसका circuit किस तरह का है वीडियो अच्छा लगे तो लाइक दीजिएगा दोस्तों और यह काम को भी बहुत ही आसान है कि आप लोग कर सकती है कि यह ओपन हो गया ठीक है दोस्तों आप देख सकती है यहां पर जो input connection होता है यह blue जो है यह neutral हो गया और यह phase हो गया यहां पर fuse है यह line filter ठीक है और यह line जाता है यहां पर ठीक है यह ब्रीज ट्राइब डायड है ठीक है 350 वोल और 380 वोल बनता है यहां पर ठीक है यह जो प्रेपासिटर से वोल्टेज जाता है IPM यह जो है IPM intelligent power management यहां से connection यह वोल्टेज यहां पर input होता है और यहां का जो output voltage जाता है यह देखिए compressor का 3-phase voltage output जाता है यह voltage तीनों voltage एक सो 160 वोल्ट और 180 वोल्ट के आसपास में जाता है output compressor के सब ठीक है और यहां पर जो smps है यह देखिए smps का यह वाला जो है एक सब्सक्राइब यह आइसी जो है switching आइसी है यह जो smps से switch more power supply यह smps यह यहां पर voltage output होता है ठीक है यहां पर दिखिए यहां पर दिखाओ यह 19 वोल्ट आउटपूट करता है और 19 वोल्ट आउटपूट करने के बाद यह circuit पुरा इस smps से चलता है ठीक है मेरे पास आया था यह जो indoor का unit है indoor का unit ठीक था ठीक है और इसमें जो outdoor का unit है ना outdoor का unit बंद था चालू नहीं हो रहा था है तो मैंने यह IC यह जो IC है यह जो IC है यह IC खड़ाब हो गयत है इसका number है MIT 2K3 यह IC मैंने चेंज किया इस smps का IC है यह अगर यह IC खड़ाब हो जाएगा तो आपका यह पुरा system बंद हो जाएगा पुरा circuit बंद हो जाएगा ठीक है कोई system काम नहीं करेगा यह outdoor unit का कोई system काम नहीं करेगा कि अब देख सकते हैं मैं यह तो रिपियर किया कौन सा component चेंज किया आपको मैं बोला तो अभी मैं इसको on करके देखेंगे जब बड़ाबर चल रहा कर नहीं ठीक है और आप लोगों को voltage भी दिखाएंगे है ओके तो आप लोग देखिए मैं यह पावर और किया और होने का बाद इधर दिखाओ इधर डिस्प्ले आ गया अबी देखिए यह थोड़ा सा हलका सा घूम रहा है कि तेंप्रेचर कर डिस्प्ले आ गया देख सकते हैं आप लोग इसका जो ग्लोवर मॉटर है यह घूम रहा है देखिए बड़ाबर ठीक है अभी थोड़ा देर का बात यह मटर जो है यह चलने यह चलने लगेगा ठीक है इसमें टाइम सेट को किया हुआ है टाइम जब हो जाएगा तभी यह घूमने लगेगा चलने लगेगा ठीक है जब ही यह मोटर भूमने लगेगा तभी यह कॉंपेसर का लाइन थ्रीफेस का लाइन आउर्पूट होगा यहां से कॉंपेसर का पास जाएगा ठीक है और आप देख सकते हैं इधर जो पीसीबी यहां पर छोटा वाला एलेटी यह ब्लिंग कर रहा है ठीक है देखिए दोस्तों यह कॉंपेसर जो मोटर है यह चलने लगा है अभी इसका देखिए DC 280V 41W है ठीक है यह मोटर यूज होता है यहां पर इनवाटर AC में यह DC मोटर यूज होता है और विदाउट इनवाटर AC में AC मोटर यूज होता है ठीक है देखिए यह पूरा सिस्टेम अभी वर्क कर रहा है ठीक है और मेरा चनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लिजेगा मेरा नेक्स्ट वीडियो के लिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक दीजेगा और इनवाटर AC जो मर्केट में लॉंच हुआ है इनवाटर AC में पावार सेफ होता है बिजलीत का सेफ बहुत ही होता है ठीक है? आप देखिए मैं इस बार्ग बोड को नीचे के साइड में कुछ दिखाता हूँ आप लोगों को एंड तक देखते रहिएगा वीडियो आपका नॉलेज बहुत सारा आ जाएगा ठीक है दोस्तों जैसे आप लोग देख सकते है PCB का नीचे के साइड यहाँ पर AC जाता है यह लाइन फिल्टर है ठीक है यह जंपर है तो यह लाइन AC 220 कनेक्शन जाता है यहाँ पर जो ब्रीज टाइप है डबल ब्रीज टाइप फिर यह तीनो कैपासिटर है यहाँ पर प्रैलल में लगा ठीक है यह वोल्टेज जाता है यहाँ पर जाता है है ठीक है यह 350 वोल्ट जाता है IPM में intelligent power management में यहाँ पर input होता है यह तीनो जो connection है यह compressor में जाता है यह connection ठीक है जब यह processor on हो जाएगा तब यह voltage IPM में intelligent power management output करेगा compressor में जाएगा ठीक है तो मैं आप लोगों को voltage अभी मिटर पर दिखाता हूँ आप लोग देखते रहे हैं जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मैं इधर DC range में रखा है मिटर और यहाँ पर voltage देख लेंगे कितना volt है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर 297 voltage आड़ा ह है ठीक है तो यह voltage जो यहाँ पर जाता है IP M में intelligent power management में यहाँ पर input होता है और यहाँ पर output होता है यह तीनियो लाइन मैं आप लोगों को दिखाएंगे output और यह जो SMPS है यह SMPS है तो जैसे कि मैंने आपको आप लोगों को बताया यह जो SMPS है यहाँ पर जो सर्किट है यहां से लेके यह सर्किट में 19 वोल्ट है 19 वोल्ट का output होता है यह देखिए एक बाद देख लीजिए यह देखिए 17 वोल्ट आ गया ठीके तो यह वोल्टेज जो बनता है यहां पर एक regulator से यह एक regulator है 7815 तो यह वोल्टेज लेके यह देखिए 15 वोल्ट देखिए यहां पर SMPS जो output होता है SMPS का 17 वोल्ट आउटपूट होता है यहां पर जो 7815 है regulators यहां पर voltage कितना है देखि लीजिए 15 वोल्ट का असपस है ठीके और जो compressor का आउटपूट होता है यह आप देख लीजिए यह बहुत ही important चीज है यह देखि लीजिए कितना बोल्ट आउटपूट होता है दोस्तों आप लोग देख सकते है जैसे के IPM में आउटपूट इनपूट देता है देखिए इनपूट 295 और इसका जो थ्रीफेज आउटपूट है आउटपूट करता है 147 150 देखिए तीनों बड़ाबर voltage यह तीनों आउटपूट जाता है compressor में ठीके दोस्तों मेरा वीडियो वाच करने के लिए और मेरा चनल को सब्सक्राइब जरू कर लिजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी दीजिएगा और मेरा वीडियो कैसे लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट भी किजिएगा ठीके हैं